डॉक्टर नरंदर सिंक पूर्दी पुस्तक बुनियाद्धान दा अगला लेक अलू विचारा अलू है ता साहिब पर हर कोई यहनू विचारा ही समय दे गुणा दे पक्षू अलू बड़ा अमीर है पर इस प्रती विहार हर कोई लापरवाई बड़ा कर दे अलू कोड़ फड़ मारनली कुझ नहीं ना इनू विर्सेदा माने ना रुतबे दा कमंड अलू नू मुरी स्थान के दरे नी मिलदा क्योंके हर वरी इनू किसी हूर सबजीदा पिछ लग बना देता जांदा आम सदारन परवारां दा हार होन कारण अलू विशेश नहीं बन सकया किसे चीज दा महत्तब ओदो मन दा जदों दूर तो आवे, थोड़ी होए, मेंगी होए, अमेरां दी पसांद होए हर किसे दी लोड पूरी करन दे पक्खों आलू पर वांता होया है, पर इनू वो महत्तब नहीं मिलिया जिस दा हाकदार है कारण यह है कि जड़ी चीज सदारन लोग का नल जोड़ जाए, उदा दर्जा नीमा हो जान दे मामा मतर, ते गुबी मसी, आद रिष्टेदार सबजियां फ्रिज विच मौजा मान दी हान, पर आलू नू पराप याजनाल शरनार्थियां वांग बार ही रोलना पेंदा है आलू दे नीमी रुत्बे कारण नी जे किसे नू करूप दसना होए ता क्या जान दा है कि तेरा चेरा आलू अर गया, ते जे किसे चीज नू बेस होआ दसना होए ता क्यांद ये ता आलू वांग फिक्की है आलू दे परशंसा किदरे नी होई ये ते अलोचना करनी ते ये नू नजर अंदाज करना हर किसे दी आदत है ओन आलू दी किसमत बदलन वड़ी है इदे वन सुवन्ने ते सुवादी पक्वान बड़े उच्चे मुलते विकन लग पाई हैं ते वड़ियां कमपनियां इस्ट दिल्चस्पी लेंड लग पाई या हैं आलू ने विश्व इतिहास्ट बड़ा योग दान पाया है क्योंकि इसने कई देशां दे नक्षे बदल देते हैं जिवे संसार दी खाट समस्या हाल करन्च चावलने कंकदा साथ देत हैं उमी संसार पोख दी समस्या दे समाधान वेच हर पकवाननों मुड़ा देके अलू ने बड़ा सही योग देता हैं जे आलू ना हुंदा था जोका मनुख होर के सम्दा होना सी। आलू ने मानू जाती दी पोक तो रख्याई नी केती, इन्हें हरेक व्यक्ती दी सरीरक ओर जादा पदर भी उच्चा चुक्या है। इसने मनुखी डील, डॉलनू, सुधारया, सवारयाई नी, जीवन प्रती मन द्रिष्टी कौन भी बदलिया है। योद दोरान अलू बड़े कामदी चीज बन जान दा है। शांती दोरान इस सुधनल खादे जान वाले कई परकार दी पकवान बन दा है। जे विशाल द्रिष्टी नल बेख्या जाये ता सड़े निता प्रती दे जीवन चे रोनक, प तो जन दी थोड़ दोरान कार्च जी अलू होन ता परवार दा होसला बड़े हैं। पो ख़दा सामना जिननी बहादरी नाल अलू करदा है, कोई होर सबजी नी करदी। एक किसाना ते मजदूरान जो खुल के वरताया ते खादा जान दे। अलू आ नाल संसार दी, कोई ब व्या वांगी अलू दा बड़ा मुखा अलू डाया जान दे, पर ना व्या बिना जीवन चल दा ते ना अलू बिना कोई रुसोई चल दी है। अलू अकसरी कल्ला नी हुंदा, यहोर सबजीयान अलसांज पाई रखदा है। गरीव देशांच परवार बड़े हुंदे हैं जो कुछ वी रिन्या पकाया जान दे, उसच अलू पाके वदा आकार वदाया जान दे। एशियाई देशांच तरी बड़ियान सबजीयान दे रिवाजदा वी इही कारण है। ताके सबजी आकार मात्रा दे पकुम वाज जाये ते इवदे रिवेक्त यानू उर्ताई जा सकी। ये होटलांच काटी बनदाये पर करांच बनदायी रन्दाये। ये हर सबजीच हर्मोनियम नाल तबले वांग हाजर रन्दाये। अलू दा बड़ा लम्मा इतिहास है। ये दा जनम दखनी अमरीका दे महादीप छोया। जिते पीरू ते चिलीच ये पोर वीस्वी तो वी पांच सदियां पहलां खादा जान्दा सी। मुडच अलू खान तो पहलां पूजया जान्दा सी। ओदो अलू दा अचार पागे भी रख्या जान्दा सी। इन मत्रवंग सुका के संभया जान्दा सी। तो जदो कोई लम्मी आतरा ते जान्दा सी। तो सुके अल आलू नाल लाएके जानदा सी, मलाहां विचे बड़ा हर्मन प्यारा सी. आलू स्पेन राही इतली इंग्लेंड आध विच 16 वी सदी विच पहुंचे आ सी. पारत विच आलू स्पेन राही इंग्लेंड दे पर बावदी नपड़े आ सी. आलू होन संसार दी हर देश दा वसी है. मुडच कई देशांच आलू सोड़ दते जानदे सी, ते इना दे पत्ते व बाड़े जानदे सी. जड़े जहरीले होन कारण आलू दी पंडी दा कारण बड़े ते इनू जहरीला ते शातानी बूटा क्या गया. जिस ते कोड़ दा रोग उपजान, खानसी लौन, ते मौध दा कारण बड़न दे दोश लगे. 16 सदेची कवड़े मला ने इंगलेंड दी महराणी एल्जबेथ दी शाहीर सोईनू पहली बार जदो आलू पेट कीते, ता खान सामयाने आलू सोड़ देते, ते पत्ते वबाड़ देते, जिनानू पीन नाल सारे बिमार हो गे ते कि शाही फर्मान नाल आलू ते पबंदी 16 सदेची कारण ने इंगलेंड फ्रांस वालू स्पेन तो आण करके इदी वरोत्ता दा इक कारने इसी के स्पेन नू फ्रांस से इंगलेंड दो में नफरत कर दे सी, इमें आलू नू जहरीला कोड फलान वाला इना केहा गया, सो गो एभी अफबाब फैली के जमेन नू खर 16 सब्सक्राब कर दे इस तरियान वे परमसी के गर्व दोरान अलू खान नल बच्चे दा सिर्वड़ा हो जान दे त्योनू जनम देन समे मान दी मौत हो जान दी स्पष्ट है कि मुडवेच आलू नू सारे विशवेच पांत पांत दी विरोत्ता दा सामना करना प्यासी यौरप वेच जेस केसे ने आंट गौांड वेच जे केसे प्रती नफरत प्रक्टाणी हुंदी सी तर आदेह नेरे चोदे द्रवाजी आगे अलू दे छिलके सोटाना से अलू बारे परंप लेखे दूर करंच लग पग एक सदी लाग गई ज़दो अलू दा महत्तव समझले आगया था फ्रांस दे बाजशा लूई सोल भी ने अठारवी सदी दे दूजे अद विच पैरिस तो बारले पासे सो एकड जमेन अलू भी जन ले दित्ती ते इस फसल दी राखे ली पैरा लाया गया पैरा लगण कारण नेडले इलाकियां दे किसान विच एस फसल सबंदी दिल्चस्पी जागी दे किसान अलू चोरी करके अपने खेतांच बीजन लाग पे ते अलू बरवान हो गया फ्रांस वे छोणवी अलू आदे वे भिन पकवाना दे ना लूई बाशा दे ना नाल जुडे होए हान अलू आधियां फ्रेंच फ्राइज जोके संसाथ सुवाद नल खादियां जान दियां हान जर्मनी दे बाशा फ्रेड्रेक ने जदो एक वार अपने विरोधियां कैदी बनाके खेतांच बगार लाई तैना दी सेत पहला नणो चंगी होगे संसार चालू दा सब तो वड़ा योगदा ने रिया है के ने पुक मरीतिया काल दा खातमा कीते है साड़े वड़े वड़े रियकसर अकाल दा शिकार हो जान दे सन अकाल नल उपजन वणियां बिपतामा नल जिस बहादरी नल अलू जुझे आ है उमें कोई होर नी जुझे उनसी आलू देश सहयोग नाल संभव होए अकाल देखात में उपरांत जाननी सकदे कि अठार मीती उन्नीमी सदी दोरान पोख मरीती अकाल की नियां वडियां समस्यावां सन यौर्प देखिसे देश्ट जदों पश्वां लेट चारे दी किल्लत उपच दी सी ता पश्वां नूवी अलूख होए जान दे सी आयरलेंट जदो एक वरी अलूआदी फसल पूरी तरह बिमारी देशिकार होगी ता दस लख देश वासी मौद दी पेट चड़े सन खुन संसार पर चखादे जान वाले अलूआदी सलाना कप्त लगपग चारी किलो प्रती व्यक्ति है अलू ना अलर्जी नहीं होंदी मेदा इनू परसान होके सभीकार करदा है जल्दी हजम हो जान दे अलू किसे सबजी नाल नराज नहीं होंदा अलू खान समे जदो नहीं करनी पेंदी एनू हार उमर्च खादा जा सकते जर्मन ते अमरीकन सब तो वद आलू खान दे हन शायद ऐसे लिए सारे संसार चे वदेरे शक्ति शाली हन जदो आलू किसाना दी खुराक दा पाग बन दे ते किसान तकडे होंगी खेती दा कारज कर दी हन ते होर फसल नहीं पाजवी वद जान दी है जिस नाल उद्योग उत्पादन वद दा ते अमन शान्ती रहन दी है संसार च अबादी वद दन दा एक कारण अलू ही है अलू खान नाल पतला स्रीर पर या जान दा इस नाल स्रीर चूर जा वद दी है जड़ी कामुक शक्ति वज्जों पर गठ हुन दी है यारप विच रोटी का टखा दी जन दी अलू दे रिखा दे जन दी है जिमें पैसा सब मसलेयां दी जड़ है उवें अलू खुराक दी सब विबादां दे मसलेयां दा हल है अलू नाल पारत विच खाद समस्या हल हो सक दी है पर असी अलू ने दी पौस्ट पौश्टिक ता पारण नहीं खान दे अलू मोटापा नहीं करदा, अलू चो मोटा करनवाला कुछ नहीं, पर अलू नू अक्सर तड़े हुए वक्वाकु रूपांच लोड नलोवदे रिखादा जान्दै, अलू क्यों बड़ा चूस दै, मोटापा अलू नहीं करदा, क्यों करदै, तुसी जदों में किसी मोटे बंदेनू वेखोगे, मोटा करनवाली ही कोई चीज सुवाद लेला के खारया हुएगा, वादेच पै बच्चेयानली अलू बड़ा लापकारी हुए, अलू नलपा अरदे लोकां दी सेते कार गुजारी सुदर सक दी है, जे तो अनू अलू चंगा नहीं लागदा, ता न अलू नहीं, अलू साड़ी निता प्रती दी गलबाद दा हिस्सा बन गया, एक पतनी ने मोटे पती नू अलू कैदता दे चगड़ा हो गया, पामे किसे इस्तरी नू पती विचो अलू जा पुर्ष नू अलू विचो पतनी दा चेरा दे से, उनू ए तत पर गट नहीं करन अलू जाएदा, एक मोटा बंदा पोख लगणते कहरे आसी के सारे स्पाई सुमोसयां मांग, सारे बचे आलू आ मांगते सुंदरता दे मुकाबले दिया, सारे सुंदरियां टिकियां मांग, एक को जगड़ा लग दियां हाँ, एक प्रेमी ने प्यार टुट्टनो पुरं याद नी होंदी, जिनने उस फोलों बनाये ते खुआए प्रांठियां ते पकोड़े आंदी होंदी है, पारत विच विद्यार थियां दे होस्टलांच बनन वाडियां पोतियां चीजांच आलू हस्दा देस पंद है, आलू नाल जिमें कई पुलेखे जुड़े हुई हा नो में कई कहाणियां में जुड़ियां होई याहां, योर्प विच अठार्मी सदी दोरानिक हाकम ने फोज विच अपनी प्रेमकानू मिलन जानवास थे, पगोड़ा होन वाले राजकुमार पुत्तर नो सजा वज्जों अपने जैदात वाले पिंडू लाके आंच जमीन नो हार बदल गई, पिता ने दा सजा देती सी, पुत्तर ने सजा नो वर्दान बना लिया सी, आलों दी पर पूर फसल कारण उस राजकुमार दी महमा होई, एक समा सी जो दो योर्प विच जे आलो भी जन दा काम पछड जान दा सी, ता किसान चिंता करन लाक पेंदा सी, राजे दा विरोध करन करके किसान दा पुत्तर जेल चिसी, पिता ने चिठी लिखी के फसल भी जन वास्ते वसीले ना होन कारण खेत दी पुटाई नहीं होई, तक की करिये, पुत्तर ने लिखिया खेत ना पुटना, उत्ते मैं बंदू का दबियां होई है, चिठी सार दे जो के नक्षे उते अलू दा परबाव पर तक है, तेकनोलोजी दे पारू होन तो पहला यॉरप दी युद्ध कला अलू तो परबावत रही है, अलू कारन खुराक वदी फौजी परतीच वादा होया, ते यॉरप वेच जर्मनी, फ्रांस, स्पेन, पुर्टगल, आस्ट्रिया, इंग्लेंड ते आदेशां विचकार युद्ध ते लड़ाईयां वदियां, हमले दोरान फौज अनाज दे सारे पंडार जांखरीद लेंदी सी, या जब्त कर लेंदी सी, अज़े स्थिती चा अलू ही किसाना दी खुराक दी मुख टेक बनदा रहा है, अल तो गुलाम देशांच आलू सदारन लोकांदी खुराक दा अंग बनेयां, ताइएन देशांच सदारन लोकांदी सेथ सुद्रन ते स्रीरक वुर्जा वदन कारण सुतंतर ता संगराम चले, हुन भी आलू तो बिना कोई देश विश्व शक्ती नी बन सकता, क्योंकि किसे नी है अना आज देश पंडारां ते स्टोर अंच पाई अलुआंच हुन दे एं, एक पड़ा ते यॉर्प दे हाकमा दा मुख कारज अपने देशां दे किसाना नू अलू दे भीजवंड़ना से, कोई देश वोदमी विकास करदा थे खुशाल हुन दे, तो उसको खुराक दी अमीरी हुवे ते दे विशाल पंडार हून। अलूदी जै हुवे तान्वार